नमस्कार, मॉड्यूल दो में आपका स्वागत है, लेयर मुर्गी का परिचय। यह मॉड्यूल आपको लेयर मुर्गी के व्यवहार और उसके कल्याण के बारे में जानकारी हासिल करने में मदद करेगा। मुर्गियाँ बहुत सरल लग सकती हैं, जैसे उनके पास विचार या भावना बहुत अधिक नहीं है। हालाँकि अध्ययनों से पता चला है कि मुर्गियाँ वास्तव में बुद्धिमान और जिज्ञासु जीव हैं। वे आचरण करने के लिए कुछ खास तरीकों से प्रेरित होती हैं और चीज़ों को जल्दी सीखती हैं। मुर्गियाँ दर्द, भय और तनाव को वैसे ही महसूस करती हैं जैसे हम करते हैं, लेकिन वे अक्सर यह दिखावा करती हैं कि उन्हें ये चीज़ें महसूस नहीं होती। ऐसा क्यों है? मुर्गियाँ शिकार किए जाने वाले प्रजाति में आती हैं, इसलिए उन्होंने अस्वस्थ होने या घायल होने पर शिकारियों के हमले से खुद को छिपकर बचाना सीखा है। यह बताना बेहद मुश्किल हो सकता है कि मुर्गी बीमार है या भविष्य में उसके व्यवहार में कोई समस्या होगी या नहीं। इसलिए उन्हें और उनके आसपास के वातावरण पर नियमित रूप से नज़र बनाना बेहद महत्वपूर्ण होता है। इससे आपको यह जानने में सहायता मिलेगी कि आपके पक्षियों के लिए क्या सामान्य है और क्या नहीं, ताकि समस्या शुरू होने से पहले ही उसे ठीक किया जा सके। क्योंकि मुर्गियाँ शिकार किए जाने वाली प्रजाति के जीव हैं, इसलिए वो अपने परिवेश के प्रति अत्यधिक संवेदनाशील होती हैं और जब उनके वातावरण में अचानक कोई परिवर्तन होता है तो वे उसका अच्छी तरह से सामना नहीं कर पाती हैं। यदि आपको उनके वातावरण में परिवर्तन करने की आवश्यकता है, जैसे कि उनके भोजन में परिवर्तन या शेड के उपकरण को इधर-उधर ले जाना, तो इसे समय के अनुसार धीरे-धीरे किया जाना चाहिए। वातावरण और आपके प्रबंधन द्वारा मुर्गी की प्राकृतिक ज़रूरतें पूरी होनी चाहिए। लेयर मुर्गियाँ ऐसी चिकन होती हैं जिन्हें बहुत सारे अंडे देने के लिए पाला जाता है। वो हर साल 300 से अधिक अंडे दे सकती हैं, जबकि इनकी तुलना में सामान्य मुर्गियाँ हर साल सिर्फ 10 से 15 अंडे देती हैं। इसके परिणाम स्वरूप उनकी हड्डियाँ कमजोर और बहुत नाजुक हो जाती हैं। उदाहरण के लिए हड्डियों में फ्रैक्चर और चलने फिरने में समस्या हो सकती है। पक्षियों के स्वास्थ्य के साथ-साथ कृषि लाभ के लिए अच्छा प्रबंधन बहुत महत्वपूर्ण है। मांस उत्पादन के लिए पाली जाने वाली मुर्गियाँ बिल्कुल अलग दिखती हैं, अलग तरह से व्यवहार करती हैं और उनकी ज़रूरतें भी अलग होती हैं। यह जानना बहुत महत्वपूर्ण है कि पक्षियों की देखभाल कैसे करें और साथ ही उन्हें स्वस्थ, उत्पादक होने और उनके व्यवहार को सामान्य रखने के लिए बेहतर वातावरण प्रदान करें। लेयर मुर्गियां अपने अंडे को एक घोंसले में देना, जमीन पर बैठना, जमीन पर चारों ओर चोंच और खरोंच मारना, मिट्टी में लोटना और अन्य मुर्गियों के साथ घुलना मिलना पसंद करती हैं। उन्हें अपने सभी रोजाना के कार्यों को करने के लिए स्वच्छ पानी, अच्छी गुणवत्ता वाले भोजन और उचित स्थान की आवश्यकता होती है। लेयर मुर्गियां विभिन्न प्रकार की होती हैं, जिन्हें नस्ल कहा जाता है। इन विभिन्न नस्लों का उत्पादन करने वाली कंपनियां किसानों के लिए पक्षियों की देखभाल में मदद करने के लिए प्रबंध गाइड भी तैयार करती हैं। यह गाइड बहुत उपयोगी हो सकती है। बहुत सारी कंपनियां ग्राहकों की सहायता और तकनीकी सलाहकार भी प्रदान करती हैं। पक्षियों की देखभाल पर सहायता और सलाह के लिए इन कंपनियों के साथ संपर्क में रहना बेहद ज़रूरी है। ये नस्ल प्रबंधन गाइड पक्षियों की देखभाल करने के तरीकों के बारे में निर्देश और सलाह प्रदान करती हैं ताकि वे स्वस्थ और उत्पादक हों, अर्थात बहुत सारे अंडे का उत्पादन करें। मुर्गियों की विभिन्न स्थितियों के लिए विशेष प्रबंधन गाइड है, जैसे वैकल्पिक या पिंजरे से मुक्त आवास प्रणालियों में मुर्गियों के लिए और उष्णकटिबंधीय परिस्थितियों में रखी गई मुर्गियों के लिए। अगर आप नहीं जानते कि फार्म में मुर्गी की कौन सी नस्ल है, तो आप पक्षियों की आपूर्ति करने वाली कंपनियों से पूछें। वो आपको इसकी जानकारी के लिए एक प्रबंधन गाइड प्रदान करेंगे। मॉड्यूल दो समाप्त। प्रस्तुति समाप्त करने के लिए क्लिक करें।